हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो मंझू नीटिंग चैनल आज मैं आपके लिए यह दिखिए फ़स्ट पार्ट में मैंने यह दिखिए गले से स्टार्ट होने वाला स्वेटर बताया था मैंने आपको पार्ट स्वाइं पार्ट इसको हर तरह से बताने की कोशिश की है first part में मैंने गले से स्टार्ट किया यह देखिये यहां तक मैंने first part में बताया second part में मैंने इसके बाजू बताया यह देखिये और बाज्यू कैसे बनाने हैं और थर्ड पार्ट अब हम यह देखिए फ्रंट पेज और बैक पेज दोनों को कैसे कंबाइन करना है इसको कैसे कंबाइन करके पूरा बनाते हुए जाना है यह देखिए बैक पार्ट पे हमारे पास 74 फंदे हैं प्रंट पार्ट पे 34 फंदे हैं और 10 फंदे हमारे पास बटन पट्टी की है इन सब को कैसे कंबाइन करके हमें बनाते हुए जाना है यहां से हम यहां से हम एक सीधा एक उल्टी यह देखिए ऐसे वाली एक सीधी रो एक उल्टी रो ऐसा बनाते हुए जाएंगे और हमें बच्चे के साइज की लेंथ जितनी रखनी है उससे यह देखिए एक दो तीन चार यहां तक हमें नीचे डिजाइन बताना है यहां तक नीचे डिजाइन बताना है और यह वाले एक रो कंप्लीट करनी है चार धारियां बनेंगी इतना हमें नीचे का पार्ट बनाना है स्वेटर के नीचे का पार्ट इतना बनाना है उसके ऊपर का हमें एक सीधी रोव बनाएंगे एक उल्टी रोव बनाएंगे ऐसा बनाना है आपने ऐसे ही बनाते हुए जाना है बच्चे की लेंथ तक लेंथ से उतना ऊपर रखना है कि हमें इतना दिजाइन बनाना है और 8 रो बनाके बॉरडर की कम्प्लीट करने हैं उस हिसाब से बनाना हमें बाकी सारा हमें ऐसे ही 1 रो सीधी 1 रो उल्टी बनाते हुए जाना है बटन पट्टी ऐसे ही बनेगी यहां से मैंने यह देखिए एक होल यहां पे बनाया फिर बीच में यह देखिए 12 धारिया छोड़ी फिर फेल्व धारियां बनाएंगे फिर बटन होल बनाएंगे ऐसे ही बनाते हुए बटन पट्टी ऐसे ही बनाते जाना हमें बटन पट्टी ऐसे ही बनती जाएगी एक साइड की और यहां पे हमें एक पूरी रो सीधी बनानी है एक पूरी रो उल्टी बनाते हुए जाना यह देखिए दो फंदे बीना फुने निकाल ले बाक्की रोज सारी हमें सीधी सीधी बनानी है क्योंकि बटन फट्टे भी हमारी सीधे सीधे फंदों की है यह हमारा स्वेटर का थर्ड पार्ट चल रहा है फ्रेंस हर पार्ट को देखना पूरा सीधा सीधा बनाएंगे इसे कि सब्सक्राइब और कि बाट लगार बनाते हैं तक बत्ति यह जाना पार्ट अब होना है यह हमारे फ्रेंट पार्ट के फंदे चल रहे हैं आप जिस बच्चे का भी बना रहे हैं स्वेटर अगर वो बच्चा थोड़ा है तो यहां पर आपको फंदे बढ़ाने पड़ेंगे यहां पर फंदे बढ़ाएंगे और दूसरे पार्ट को ऐसे कि यह देखें दूसरे पार्ट के फंदों का आगे लाएंगे आगे यह देखें अगर बच्चा थोड़ा है तो यहां पर आप फंदे बढ़ा सकते अगर बच्चा थीक है तो आप बीना बढ़ाएं भी आगे बढ़ सकते हैं और अगर बढ़ाने हैं तो ऐसे आप फंदे एक दो मैंने दो बढ़ाएं आपनी चार फंदे बढ़ा सकते हैं, 6 फंदे बढ़ा सकते हैं, मैंने 2 फंदे बढ़ाए हैं, और फिर आगे बाले पार्ट को ऐसे साथ में कमभाइन करेंगे, यह बनाना हमें सीधा-सीधा ही है, सीधा-सीधा बनाते जाएंगे, यह बैक पार्ट के 74 फंदे हैं, जिने हमें सीधा बनाते हुए जाना है, यह दिखिए, यह सारे फंदे पहले हम सीधा-सीधा बना लेते हैं, यहां तक दिखे फ्रेंड्स वैक साइड के फंदे पूरे सीधे सीधे बना लिए यह दिखे अब दूसरी साइड का फ्रंट पार्ट और यहां उस साइड पर भी हमने दो फंदे बढ़ा लेंगे आप जिस बच्चे का बना रहे हैं अगर वह बच्चा थोड़ा है तो यहां सब्सक्राइब आप चार फंदे छे फंदे भी बढ़ा सकते हैं ऐसे सिधा-सिधा यहां पे भी फ्रंट पार्ट को ऐसे जॉइन करना साथ में तौनों साइड से हमें A-center row a Manaaxe चारगे वर नीचे डिजाइन ढालना ऑर 8 रोह हमें बनाके सीधी सीधी कंप्लीट करनी है थाकि border की हम्एरे पास चार धारियां बने तो उसे हिसाब से आपने लेंध रखनी है एक सीधी और एक उल्टी उसी इसाफ से बनानी है कि डिजाइन को भी बीच में एड़ करना हमने साथ साथ में बटन पट्टी पे होल भी बनेंगे बटन होल भी बनाते जाना एक साइड पे उल्टी रो यहाँ पे हमें दो फंदे पहले बिना बुने निकालके दूसरी साइड पे जाना है और सीधे बनाने है बटन पट्टी के फंदे सीधे बनेंगे बाकी उल्टी रो में उल्टे बनेंगे यह दस फंदे हमें सीधे ही बनाने है ये बटन पट्टी क्या फंदे हैं friends 10 फंदे बाकी हमें उल्टा-उल्टा बनाना है एक रो सीधी बनेगी एक रो उल्टी बनेगी बाकी ऐसे बनाते जाना उतनी बनानी है कि नीचे हमें थोड़ा डिजाइन भी चार बार हमें डिजाइन भी बनाना है और चार दारियां भी बनानी है उसे हिसाब से बनानी है आपने लंद यहां पर हमने जो दो फंदे बढ़ाए थे उन्हें भी हमें उल्टा उल्टा बनाना है एक दो बाकी फंदे फिर से वैसे ही साथ में उल्टा उल्टा बनाते हुए जाना है यह बैक साइड के फंदे भी सारे उल्टे बना लेते हैं दिखे फ्रेंड्स बैक साइड के फंदे भी हमने उल्टा उल्टा बना लिए यहां पर भी दो फंदे हमने बढ़ाए थे अगर बच्चा हैल्दी है तो आपने यहां पर चार फंदे बढ़ा सकते हैं दोनों साइड पर चार चार फंदे बढ़ाएंगे आठ फंदे बढ़ जाएंगे मैंने चार बढ़ाए हैं दो इस साइट से बढ़ाए हैं दो उस साइट से बढ़ाए हैं और बाकि रो उल्टी उल्टी बना के कंप्लीट करनी है बटन फट्टी के फंदे भी सीधे सीधे बनाने है बाकी सारे फंदे ऐसे उल्टे उल्टे बनाते जाना बटन पट्टी के दस फंदे हमें सीधे बनाने तीन फंदे और उल्टे बनाएंगे यह बटन पट्टी के फंदे यह हमें सीधे सीधे बनाने है कि यह हमें सीधे सीधे बनाने हैं अगर्ण्स ऐसे बनाते जाएंगे एक रो पूरी सीधी बनाके कंप्लीट करेंगे एक उल्टी रो बनाके कंप्लीट करेंगे तो ऐसा बनता जाएगा तो बटन पट्टी के फंदे हमें दोनों साइट से सीधे सीधे बनाने हैं तो हमें यह डिजाइन नीचे हमें यहां तक बना लेते हैं फिर उसके बाद हमें चार बार यह वाला डिजा तो पहले ऐसे ही बनाते जाते हैं बना के कंप्लीट कर लेते हैं पहले दिखिंड्स यहां तक पूरी जितनी लूख रखनी है उसी इसाब से मैं नेन्य रोवग बना के कंपप्लीट कर लिए मार आगे हम थोड़ा सा डिजई के इसं के बास बार और बटन फट्टी के फंदे हमें सीधे सीधे ही बनाने है कि दो फंदे निकाल के धागा दूसरी तरफ करके यह देखिए आठ फंदे सीधे सीधे बनाने है यह बटन फट्टी के फंदे बाकी आगे हमें तीन फंदे सीधे एक फंदा उल्टा तीन फंदे सीधे एक फंदा उल्टा तीन फंदे सीधे एक फंदा उल्टा ऐसे ही बनाते हुए पूरी रो कंप्लीट करनी है और दूसरी साइट बाले फंदे भी हमें बटन पट्टी के सीधे सीधे ही बनाने है डिजाइन की सेकेंड फ्रेंड्स पहले दो फंदे बीना पुने लेंगे धागा पीछे करेंगे आठ फंदे सीधे ये बटन पट्टी के फंदे आगे ये देखिए इधर हमारे पास दो फंदे उल्टे आये थे तो दो उल्टे बनाएंगे धागा पीछे करेंगे सीधा फंदा बनाया जाली बनाएंगे तीन फंदे उल्टे बनाएंगे एक फंदा सीधा जाली बनाएंगे तीन फंदे उल्टे बनाएंगे एक फंदा सीधा जाली बनाएंगे तीन फंदे उल्टे पूरी रो हमें ऐसे ही बनाते हुए कम्प्लीट करनी है एक फंदा सीधा बनाते जाएंगे जाली बनाते हुए आगे वाले तीन फंदे हम उल्टे बनाते जाएंगे पूरी रो ऐसे ही बनाके कम्प्लीट करनी है बटन पट्टी के फंदे सीधे बनाने है त्रेंड्स डिजाइन की थर्ड रो एले बटन पट्टी के फन्दे बनाएंगे दास फंदे k कि अब 3 फंदे हमें सीधे बनाने अधे जाली वाला फंदा घुज और साथ वाला जो ल्टा नज़र रहाำ ये और और विल्टा बनाएंगे दो फंदे उल्टे कि इन फंदे सीधे नजर आ रहे हैं यह सीधे बनाएंगे उस रोव हमें सुधोर सिधे बनाते आहिं यह पूरी रो हमें ऐसे ही बनाके कंप्लेट करनी है तीन फंदे हम सीधे बनाते जाएंगे दो फंदे हम उल्टे बनाते जाएंगे पूरी रो बनाते हुए ऐसे कंप्लेट करनी है लास्ट में बटन पट्टी के फंदे हमें सीधे बनाने हैं डिजाइन की फॉर्थ रोफ रे क्यवब का шonet पारन दो फंदे नज़र आ रहे हैं इन्य उल्टा बना लेता है झार जाओं देृफाथ टे हागे देखिए टीन फंदे ये उल्टे नजोर आ लेने उल्टा बनाएंगे तो दो फंदे सीधे नजर आ रहे हैं इसे बनाएंगे सिधा बना रहे कर थे इस दो फंदेर उल्टे तीन फंदेर दोन देर ईसे बनादे जाना पूरी रोमें आ दो है चम्स देर कौं सिर्ट आ टे उल्टे कि दो फंदे सीधे यह देखिए पूरी रो में हमें ऐसे ही बनाते जाना है अब डिसाइन की फिफ्ट रो बनाएंगे फ्रेंड्स पहले बटन पट्टी के फंदे बना लेते हैं सीधे-सीधे प्रेंगे दो फंदे उल्टे नज़र आ रहे हैं उल्टे बना लेंगे अब इन फंदे सीधे दो फंदे उल्टे ऐसे बनाते वह पूरी रो कंप्लीट करनी है यह डिजाइन की फिफ्ट रो चल रही है ला इसे बनाते हुए पूरी रों कंपलीट करनी है चैनल डिजाइन की सिक्स रो चलेगी लास्ट रो इस रोका डिजाइन है ये शिक्स रो चल रही है यह एले बटन पट्टी वाले फंदे बना लेते हैं सीधे-सीधे 10 पंदे 10 पंदे बटन पटे अब 2 पंदे उल्टे बना लेते हैं यह देखिए 2 पंदे सीधे जो नज़र आ रहे हैं आगे की तरफ से 2 का एक करेंगे यह देखिए फिर 3 पंदे उल्टे बनाएंगे फिर आगे की तरफ से दो का एक कर लेंगे फिर तीन फंदे उल्टे पूरी रोह हमें ऐसे ही कंप्लीट करनी है तीन फंदे उल्टे बनाते जाना है दो फंदो का एक फंदा करते जाना है तीन फंदे उल्टे दो का एक सीधा बनाते हुए तीन फंदे उल्टे सीधा बनाते हुए दो का एक करते जाना है पूरी रो हमें ऐसे ही बनाके कंप्लीट करनी है दिखे फ्रेंट्स एक डिजाइन बनके कंप्लीट हो गया अब दूसरा जो डिजाइन स्टार्ट करेंगे ये तीन फंदे जो उल्टे बने हैं ये वाला डिजाइन सेंटर वाले फंदे पर आएगा ये दिखे इधर हम कि यहां प्याएगा इस वाले फंदे पर चलो फिर बनाना स्टार्ट करते हैं कि एले बटन बट्टे के फंदे बना लेंगे कि दस फंदे सीधे सीधे कि ये देखे तीन फंदे जो सीधे हैं सेंटर वाला उल्टा आएगा सेंटर वाला फंदा उल्टा आएगा कि ये तीन फंदे सीधे आएंगे कि ये सेंटर वाला फंदा उल्टा ऐसे ही करते जाएंगे रोंग साइट से स्टार्ट होने वाला डिजाइन फ्रेंड्स इसलिए ये दिखे उल्टी रो में डिजाइन स्टार्ट हो रहा है एक फंदा उल्टा तीन फंदे सीधे तीन फंदे सीधे बनाएंगे एक फंदा उल्टा ये दिखे अब यहाँ पर डिजाइन आ रहा है यह वाला डिजाइन यहाँ पर आ रहा है तो पूरी रों ऐसे कंप्लीट करेंगे तीन फंदे सीधे एक फंदा उल्टा डिजाइन की सेकंड रों आ गई है फ्रेंड्स पहल तीन फंदे उल्टे जैसे हमने पहले डिजाइन बनाया वैसे ही बनेगा एक फंदा सीधा जाली बनाते हुए तीन फंदे उल्टे एक फंदा सीधा जाली बनाएंगे तीन फंदे उल्टे बनाएंगे ऐसे बनाते हुए पूरी रोग कम्प्लीट करनी है डिजाइन की थर्ड प्रेंट्स बना लिए गांने एक स pounding ल्वाला फंदा बोना जाएगा सब्सक्रांति उन्हें और इल्टे बनाने हैं कि टीनसे सीधे ऐसे ही चलेगा पूरह पूरी रो में कि थर्ड राउंड है मुटे इन धितीन फंदे सीधे थीं सीधे डोफन दे फंदे उल्टे 3 फंदे सीधे पूरी रोह में ऐसे कम्प्लीट करना रहे हैं बटन पत्तिे के बंदे मैंने सीधे सीधे बना लिए अब ये दो फंदे सीधे बनते जाएंगे और ये तीन फंदे उल्टे बनते जाएंगे ये उल्टे नजर आ रहे हैं तीन फंदे ये उल्टे बनाते जाएंगे और ये दो फंदे सीधे बनाते जाएंगे इस पूरी रो में हमें बनाएंगे यहन्य सिधन से झाल मृण §2 10 लटै पनाएंगो जैसे पमदें नज़रार defafr abh ने यहा你是 यहांगे जैसे इसे फंदें नज़रारे वैसे ही बनाएंगे इती सीधे नज़रारे त्शरारा閍 साथ एंगे दो रर्छ बनाएंगे पूरी रो ऐसे ही कंप्लीट करनी है, तीन फंदे सीधे बनाते जाना, दो फंदे उल्टे बनाते जाना, यह डिजाइन की हमारी फिफ्ट रो चल रही है, तीन फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, तीन फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, यह देखिए, तीन फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, जैसे नजर आ रहे हैं, पूरी रो में हमें ऐसे ही बनाके कंप्लीट करना है, यहां पर फ्रेंड्स यह देखिए दो फंदों का एक फंदा करना है सेक्स्तरों चल रही हमारी कर तीन फंदे जो उल्टे अंधुन में उल्टा ही बनाएंगे लाका पीछे करेंगे यह दो सीधे नज़र आ करते जाएंगे और आगे कि तरफ से दो का एक करते जाएंगे और में हमें ऐसे ही बनाके कंप्लीट करना देखिए फ्रेंड्स यहां पर हमारा दूसरा डिजाइन भी कंप्लीट हो गया अब क्या करेंगे यहां से पूरी लाइन हम उल्टी साइड पे हैं रॉंग साइड पे अब हमें पूरी रो सीधा-सीधा बनानी यह पहले बटन पट्टी के फंदे हम सीधा- सीधा-सीधा बनाके कंप्लीट करनी है देखिए फ्रेंड्स हमने सीधा-सीधा बनाके कंप्लीट कर लिया यह देखिए हमारे पास एक धारी बन गई अब क्या करेंगे हमें ऐसी ही तीन धारिया और बनानी है उसके लिए हमें सीधी साइड से भी और उल्टी साइड से भी स कुप्लीट करेंगे तो हमारे पास तीन धार यां और बन जाएंगी तो यहां पर हमने यह एक बिटन होल हम इधर बना लेते हैं है दसफंदों की बट्टी है तो फांस पंदे बना लेंगे पहले अग्याँ जाली बनाते हुए यहां पर दो का एक कर लेंगे यह लिखिए बाकि हमें सारा 6 रो बनाके कंप्लीट करनी है दोनों साइट से सीधा सीधा देखे फ्रेंड्स मैंने यह बॉर्डर चार धारियां बनाके त्यार कर लिए अब क्या करेंगे सारे फंदे हमें क्लोस करते जाना सारे फंदे ऐसे ही क्लोस करते जाएंगे कि यह देखिए सारे फंदे लास्ट तक हमें ऐसे ही चेन बनाके यह देखिए एक फंदा बनाया फंदे के उपर से निकाला ऐसे ही सारे फंदे हमें घटाते जाना है इसे पूरा कम्पलीत कर लेते हैं देखेे फरंट्स पूरे हमें रोस कर दिये अब यहीं पर हमें कि इस दाक़ा कर देना इस दाक़ा का था कि को यह कुछे तके को निडल में डालके यह पर कर देंगे यह देखिए हमारा यहां पर बॉर्डर बन गया और मैंने लास्ट में यह देखे चेन कितनी सुंदर लग रही है जैसे आपने भी फंदे घटाने है कि अगा कि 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 मैंने पूरी कोशिश की आपको इस स्वेटर को parts में बताया है है कि फंट पार्ट में मैंने गलेवला पार्ट बताया सेकेंड पार्ट में मैंने बाजू बताएं और थर्ड पार्ट में मैंने तिनों आगे वाल वाले पेस और पिछे वाले को कैसे जोईन करना है पूरा मैंने… हिसाब से आपको अच्छी तरह से बताने की कوशिश किया है ,अगर आपको मेरे सिखाने का त्रिका अच्छा लगता है तो प्ली manage channel को subscribe करें लाइक करें जदा से जदा अपने friends में शेयर किया करें बेल आइकन friends ज़रूर प्रेस किया करें ताकि आने वाले वीडियो के notification सबसे पहले आप तक पहुंचें आगे मिलेंगे नहीं वीडियो के साथ